Hello guys, welcome to Defence Spectrum. First of all, happy Independence Day to all of you. I am your new faculty Anjali. So अभी तक हमने ये वाले टॉपिक्स कर लिए हैं, जैसे कि defence, books, awards, reports, portals, and on fifteenth August we will do sports. Okay, so अभी हम पहले आते हैं बॉक्सिंग पे। बॉक्सिंग में हमको दो चीज़ पढ़नी है, एक है वुमेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैम्पियनशिप 2022 और दूसरा है एशियन बॉक्सिंग चैम्पियनशिप। अब हमें याद रखना है, एक है वर्ल्ड का और एक है एशियन का। जो world women's world boxing championship है, ये हुई थी निखात ज़रीन वर्सेस जिप्टोंग जुटामास। इसमें Nikhat Zareen was the winner and Jiptong Jutamas was the loser. इनको गोल्ड मेडल मिला है। और एशियन बॉक्सिंग चैम्पियनशिप में Pooja Rani and Sanjeet both of them won gold medal. So अब इसको याद करने की हम ट्रिक है, द ट्रिक इज़ दैट कि जब हम वर्ल्ड में, अगर हम वर्ल्ड की बात कर रहे हैं तो हम खत भेजते हैं वर्ल्ड में, एंड और जब हम एशिया की बात कर रहे हैं तो दोनों ने गोल्ड मेडल जीता है, बट गोल्ड कौन जीत, गोल्ड जैसे हमने गोल्ड जीता है, ठीक है, तो यहाँ पे जीत है, तो इसलिए इसको हम कोरिलेट कर सकते हैं। सिमिलरली जैसे कि पूजा रानी ने गोल्ड जीता है तो हम पूजा किसकी करते हैं, गोल्ड की। So this is the trick to memorise this. And Nikhat Zareen का हमने बता दिया है आपको कि वर्ल्ड में हम खत भेजते हैं एंड ही और she is the gold winner. अब हम आते हैं रेसलिंग पे। रेसलिंग में एशियन रेसलिंग चैम्पियनशिप 2022 जिसके विनर हैं Ravi Kumar Dahiya, who is a gold medal winner. जैसे कि रवि की जो स्पेलिंग है वो फोर अल्फ़ाबेट्स हैं उसके अंदर, सिमिलरली गोल्ड के अंदर भी फोर फोर अल्फ़ाबेट्स हैं। सो इसलिए हम इस, ये एक टेक्निक है इसको याद करने की। And he is the first Indian to win gold medal in three consecutive Asian wrestling championship. अब हम आते हैं वर्ल्ड रेसलिंग चैम्पियनशिप 2021 पे, जिसके विनर है Anshu Malik Malik. He won silver medal and silver means silver starts from S and Anshu में भी एस आता है। सो, इतना समझ में आ गया फ्रेंड्स आपको दैट एशियन में Ravi was winner and world में अंशु वॉज विनर। अब हम आते हैं नेक्स्ट पे, दैट इज़ शूटिंग। शूटिंग में फर्स्टली हम बात करेंगे I S S F junior world cup 2022। It was held in Germany and first place मिला है इंडिया को। टोटल 33 मेडल्स जीते हैं इंडिया ने। This is the most important fact. ये आपको uh, ये याद रखना है या नहीं रखना ये आपकी मर्जी है, but this is the most important fact because ऐसे क्वेश्चंस CDS और AFCAT में आते हैं। uh, यहाँ से हम इसको याद करने की टेक्निक है, इसमें जूनियर में ज है और जर्मनी में भी ज है। तो अगर ये क्वेश्चन आता है कि where it was held, so it was held in Germany and to memorise it the technique is ज, जूनियर एंड जर्मनी। अगर हम आगे हम चलते हैं लॉन टेनिस पे। Lawn tennis.
So our next topic is lawn tennis. इसमें विम्बलडन 2022 और एक फ्रेंच ओपन 2022। इसमें मैंने दो कॉलम्स बनाए हैं, एक मेंस सिंगल का, एक वुमेंस सिंगल का। विम्बलडन में जैसे <clears throat> जो मेंस सिंगल्स हैं उनमें आ, हुआ है नोवैक जोकोविक वर्सेस निक, और वुमेन्स सिंगल्स में हुआ है एलिना वर्सेस ऑन्स। इसमें रनर अप जो सेकंड पोजीशन पे लिखे हुए हैं ये दोनों हैं रनर अप और फर्स्ट पोजीशन वाले हैं winner. So most important is to learn who is the winner. So इन दोनों में याद करने का तरीका है, विम्बलडन का विम्बलडन एन से एंड होता है तो मेंस सिंगल्स का विनर नोवैक है जिसका नाम एन से स्टार्ट होता है, और वुमेन्स का विनर कौन है? एलिना। एलिना का नाम विम्बलडन एन से एंड होता है और एलिना एन से भी एंड होता है। तो सिमिलरली इसको हम कोरिलेट कर सकते हैं। अब आगे हम चलते हैं फ्रेंच ओपन पे। फ्रेंच ओपन में मेंस सिंगल्स में विनर रहे हैं रफेल नडाल और वुमेन्स में विनर रही हैं ईगा। विनर ही याद रखना है। तो <clears throat> अब हम एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि रफेल जो है he was the first player in the world to win 22 grand slams. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद कर लेना अच्छे से, ठीक है। अगर नेक्स्ट हम आते हैं बैडमिंटन पे। बैडमिंटन में तीन चीज़ें हुई हैं, Singapore Open 2022, Thomas Cup and Syed Modi international tournament. याद करने का तरीका है, सिंगापुर में की जो विनर है सिंगापुर ओपन्स की वो है पीवी सिंधु विनर है, S for Singapore, S for Sindhu. And Syed Modi international tournament की विनर जो रही है PV Sindhu, S for Syed, P S for Sindhu, ठीक है। और थॉमस कप में इंडिया फर्स्ट टाइम विनर रहा है और इंडोनेशिया रनर अप रहा है। तो India first time winner. Thomas में India first time famous, Thomas famous, Thomas famous synonym sound कर रहा है ना फ्रेंड्स, तो सिमिलरली थॉमस में फर्स्ट टाइम रनर अप रहा है India. Sorry friends, Indonesia runner up रहा है, इंडिया फर्स्ट टाइम विनर रहा है। So our next topic is football. Football में फर्स्ट टॉपिक है संतोष ट्रॉफी 2022। इसमें केरला विनर रहा है और वेस्ट बंगाल रनर अप रहा है। इसको याद करने की टेक्निक है, आपने देखा होगा केरला में बहुत ज़्यादा पेड़ हैं, तो हम ऐसे रिलेट कर सकते हैं इसको कि संत, हमें केरला में जाके संतोष आता है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं संतोष ट्रॉफी का विनर जो है केरला है। नेक्स्ट है इंडियन सुपर लीग 2021-22 में विनर है हैदराबाद फुटबॉल क्लब, ये विनर है। एक और टेक्निक है इसको याद करने की कि यहाँ पे केरला विनर है और यहाँ पे केरला रनर अप है, केरला ब्लास्टर्स। ओके, नेक्स्ट है तो फीफा रैंकिंग जो है 2022 की वो क्या है? ब्राज़ील फर्स्ट पे है और इंडिया 104th पे है। तो ये तो नॉर्मल है, ये तो ये तो आपको याद रह ही जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं लियोनेल मेसी की।
इस लियोनल मेसी ने after leaving Barcelona football club he had joined Paris Saint Germain football club. Okay, अब है FIFA under seventeen women's world women's world cup जो है वो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में होने वाला है और ये महाराष्ट्र, गोवा और उड़ीसा में होगा। ओके, और बायजूस इसको स्पॉन्सर कर रहा है फीफा वर्ल्ड कप को, जो कि कतर में हेल्ड होने वाला है। Okay, so next topic is chess. So chess में पहला टॉपिक है वर्ल्ड चेस चैम्पियनशिप 2021। जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये सेम है जो यहाँ पे ये लिखा हुआ है। ओके, इसका वेन्यू है दुबई, ये दुबई में हुआ था और इसमें मैग्नस कार्लसन विनर हैं and Ian is runner up. Okay, next है आर प्रज्ञानंदा, ये तमिलनाडु के हैं and India's chess grand master बोला जाता है इनको because he is the youngest player. ये सिर्फ 16 साल के हैं to beat world number one chess player Magnus Carlsen for second time. मतलब इतने यंग एज में इन्होंने इतने वर्ल्ड के नंबर वन चेस प्लेयर को हराया है, इसलिए इनको इंडिया का चेस ग्रैंड मास्टर बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट है Reykjavik open chess tournament, इसके विनर भी आर प्रज्ञानंदा हैं। सो गाइज आप मेरे को कमेंट करके बताना कि आर रे के जेविक जो ये है ये कहाँ की राजधानी है, कहाँ कैपिटल है। ओके, नेक्स्ट है फाइड चेस ओलंपियाड 2022 है जो ये चेन्नई में हुआ है ट्वेंटी सिक्स जुलाई से एट अगस्त तक। एंड नेक्स्ट है seventy fourth grand master of India, he is Rahul Srivastava from Telangana. Okay, so एक चीज़ है आप कॉमन नोटिस करेंगे कि चेस से ज़्यादातर रिलेटेड सबको साउथ में है, तमिल, यहाँ पे जैसे तमिलनाडु है, यहाँ पे चेन्नई है, यहाँ पे चेन्नई है। Okay, so next topic is cricket. थोड़ा जूम कर लेते हैं गाइस इसको। हाँ, क्रिकेट में एक सेकेंड, हाँ क्रिकेट में पहले हम बात करेंगे रणजी ट्रॉफी की 2021-22 की जो है, इसमें विनर है मध्य प्रदेश और रनर अप है मुंबई। और उसके बाद है फिफ्टीथ, एक सेकेंड, हाँ fiftieth edition of I P L 2022, इसमें गुजरात टाइटंस विनर हैं और राजस्थान रॉयल्स रनर अप हैं। इसके, इसको स्पॉन्सर किया था टाटा ने। इसमें टू न्यू टीम्स ऐड हुई हैं, those are Gujarat and Lucknow. और final match at Narendra Modi stadium. ठीक है, तो इसको याद रखने की टेक्निक है कि नई टीम गुजरात आई और वो आते ही जीत गई। जैसे कि हमें पता है कि हमारे पीएम भी, हम पीएम भी और हमारे होम मिनिस्टर भी गुजरात के हैं, सो इसको याद करने की हम टेक्निक ले सकते हैं इसको। नेक्स्ट है Mohammed Shami, he is the fastest Indian bowler to take 150 wickets in ODI cricket. And next है Virat Kohli, he is the first Indian to reach two hundred million followers on the social media platform.
नेक्स्ट है Rohit Sharma, he is the first Indian player to hit 400 sixes in T twenty cricket. Okay, next हम आते हैं हॉकी पे। F I H hockey five S championship two thousand twenty two, India is winner and Poland is runner up. और एशिया कप हॉकी टूर्नामेंट में South Korea is winner and Malaysia is runner up. Okay, next है अदर में है प्रो कबड्डी लीग, इसमें Dabang Delhi is the winner and Patna Pirates are runner up. अब इसको याद करने की टेक्निक हम देख सकते हैं कि दबंग हमेशा जीतते हैं, जैसे कबड्डी में दबंग लोगों की ज़रूरत होती है, तो इसलिए Dabang Delhi is the winner. Next है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 के मिस्कॉट है जया, जो कि एक ब्लैक बक है, एंड विजय जो कि एक टाइगर है। इसका ये फोर्थ एडिशन था जो कि हरियाणा में हुआ था और फर्स्ट प्लेस भी हरियाणा को मिली थी, हुआ भी हरियाणा में था और फर्स्ट प्लेस भी हरियाणा को मिली थी और सेकंड मिली थी महाराष्ट्र को। ओके, नेक्स्ट है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022, इसके मेस्कॉट है वीरा, दैट इज़ एलिफेंट. इसके, इसका सेकंड एडिशन था ये and was held in Bengaluru. First place मिली थी Jain university that is Karnataka. तो एक चीज़ आप नोटिस करिएगा, यहाँ पे हेल्ड हुआ था हरियाणा में तो यहाँ पे फर्स्ट प्लेस भी हरियाणा को मिली थी, और यहाँ पे बेंगलुरु में हेल्ड हुआ है तो यहाँ पे कर्नाटक को फर्स्ट प्लेस मिली है। मतलब कि जहाँ पे हेल्ड हो रहा है तो उस जगह को ही फर्स्ट प्लेस मिल रही है। इसमें टोटल दो सौ दस यूनिवर्सिटी ने पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट है अपकमिंग स्पोर्ट्स इवेंट्स। सो थोड़ा इसको जूमिंग सेट कर लेते हैं। और हाँ गाइस, यहाँ पे ये V E V E double A R A है, वीरा है ये। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं अपकमिंग स्पोर्ट्स इवेंट्स की। इसमें हम पहले बात करेंगे जो जो इंडिया में होने वाले हैं। Okay, so men's hockey world cup 2023 India में होगा। FIFA under 17 women's world cup 2022 India में होगा। And <clears throat> ICC male T twenty world cup जो है ये इंडिया और श्रीलंका में भी होगा और ऑस्ट्रेलिया, यूएसए और वेस्ट इंडीज़ में भी होगा। ऑस्ट्रेलिया 2022, यूएसए और वेस्ट इंडीज़ 2024 वाला और इंडिया और श्रीलंका 2026 वाला, इसको काट देते हैं। अब है ICC men's ODI world cup जो है इंडिया इंडिया में होगा जो दो हज़ार तेईस का। और नेक्स्ट है ये first women first world deaf, most important है, ये एग्जाम में आएगा। First world deaf T twenty cricket championship 2023 जो है केरला में होगा। ओके, सो अब हम बाहर के जो हमारे इंडिया से बाहर के होने वाले हैं हम उनको देख लेते हैं। समर ओलंपिक गेम्स जो है दो हज़ार चौबीस का वो पेरिस में होगा जो कि फ्रांस में है। कॉमनवेल्थ गेम्स जो 2022 का है वो बर्मिंघम में होगा UK. And Khelo India youth games जो है वो भोपाल में होगा एमपी। सॉरी मैं इसको भूल गई थी स्टार्टिंग में बताना। नेक्स्ट है फीफा वर्ल्ड कप 2022 वर्ल्ड कप जो होगा वो कतर में होगा। And ICC women's T twenty world cup 2023 का साउथ अफ्रीका में होगा। सो सो ओके फ्रेंड्स, हमने ये आज ये पढ़ लिया है। अब हम कल ये पढ़ेंगे, एक सेकेंड, हाँ कल हम इंपॉर्टेंट डेट्स पढ़ेंगे। और एक और बात फ्रेंड्स की on the occasion of Independence Day हमारा मैक्सिमम ऑफ़र चल रहा है पाँच दिन के लिए, सारे कोर्सेज पे पाँच दिन के लिए मैक्सिमम ऑफ़र रहेगा। So okay friends, thank you, जय हिंद।